नमस्कार मैं हो ससी आये जरगां के टॉप 25 पर्मों खबर जानते हैं एक जुट हुए पंजाब हर्याना और यूपी के किसान क्रिसी कारून के खिलाप किसानों की भले ही केंदर सरकार से नब बन रही हो वही जमीनी विवाद को लेकर हर्याना और यूपी के किसानों के बीच भी सालों से विवाद चलता रहा है बतादे 50 साल में पहली बार पुराने विवादों को छोड़ पंजाब हर्याना और यूपी के किसान एक साथ किसी आंदोल में खड़े दिख रहे हैं तीनों राजे के किसानों के बीच इस कदर भाईचारा दिख रहा है कि वह एक साथ खुले आस्मान के नीचे साथ साथ खाना खा रहे हैं और बिलोत प्रदशन भी कर रहे हैं किसान अने पौने भाव में धान बेचने को मजबूर जारखन में धान खरीद शुरू हुए 20 दिन भी चुके हैं लेकिन सुथ चाल के कारान अभी तक नामात्रक की ही धान खरीद हो सकी है बता दे हाला तेया है कि एक गिरीडी जीले को छोड़ कर 23 जीलों में धान खरीद का आकरा लगबक सुनी है कुछ जीलों में धान खरीद सुरू भी हुए तो गिला धान नहीं खरीदने के निदेश के बाद वहाँ भी खरीद ठप हो गई है अभी हाला तेया हाई की राजी के एक भी धान कराय केंद्रे में धान की खरीद नहीं हो रही है उधर किसान अने पढ़े भावे विचोलियों के पास जाहा ताहा धान बेचने को मजबूर हाई एक लाह का इनामी पी एल एफाई लारा टोपनो गिरफतार नकसली संगठन पीलेफाई के एरिया कमंडर एक लाख रुपे की नामी लारा टोपनो उर्फ धुलू टोपनो को गिरफतार कर पुलिस ने बड़ी सफलता हासिल की है बतादे लारा टोपनो को खोटी पुलिस वा गुमला पुलिस ने सन्युक्त रूप से अभियान चला कर गुमला जिले के कामडारा थाना चेतर से गिरफतार किया है या जनकारी खोटी पुलिस अधिक चक आसुतोस सेखर ने रभिवार को दिया है भारत बंद से पहले निकाली विरोध रैली वाम दलो द्वारा आठ दिसंबर को भारत बंद का आवान किया गया है इसके पहले भागपा माले के सदस्यों ने रभिवार को राची उन्वर्सिटी से अलवट एका चोग तक किसी कानून वापस लेने की मांग को लेकर परदसन किया रैली में बड़ी संख्या में वाम दल के कारेकरता सामिल हुए राची में घेल के सहयोग से ठोस कच्रा का प्रवंधन करेगा निगा मुख मंतरी करेंगे शुरूआत बेहत चुनती पुन हालात में राची नगर निगम की कमान समानने वाले नगर आयोक्त मुकेश कुमान ने दवा किया है कि सहरवासियों से मिल रहे सवयोग की बदोलत नगर निगम परशासन, नगर विकास विभाग मेयर डिप्टी मेयर ववाड परशत के साथ मिलकर राइधानी राची की तस्वीर बदलेंगे उन्होंने बताया कि राची में ठोस कच्राप प्रवंधन के लिए जार्खन नगर विकास विवाग गेल के साथ मिलकर निगमित समाजिक दयुत के तहतकार करेगा जिसकी सुरुवात मुखे मंत्री इसी मां के अंत्तक कर सकते हैं पान मसाला तमबाखू की विकरी पर सिसी टीवी से निगरानी जार्खन हाई कोड के दूसरी बार फटकार के बाद राची में प्रतिबंधित पान मसाला एम तमबाखू के उपयोग पर सिकंजा कसने के लिए जिला परसासन ने नई रण निती पर काम सुरू कर दिया है इसके लिए परसासन की तरफ से जीले में विर्यात प्यमाने पर छापे मारी दस्ते का गठन किया जाएगा साथी राची जीला के सभी खादे प्रतिष्ठान होटल आदी पर कोटपा एक्ट दोयर्तीन के अनुपालन करवाने के साथ औचक निरिक्षन किया जाएगा मौसम विभाग द्वाराजारी पूर्वन वाइन में बताया गया है कि राची में अगले पांच दिनों तक मौसम सुस्क बना रहेगा मगर सुबह साम में कनकनी बढ़ने की संभवना है मौसम विभ्यानिक अभिषेक अनंद ने बताया कि उतर परदेश के उपर बना कौम दबाव का छेत्र अब बिहार के उपर बना हुए है वहीं पाच्मी विछोप की वज़ा से साथ दिसंबर से राजे में फिर्चे टंड बढ़ने की संभवना है 5000 सरकारी स्कूल को 5 स्टार की स्विर्णी दिलाएगी सरकार जारखन के 5000 सरकारी स्कूलों को स्वक्षता के मामले में अगले साल 5 स्टार का दर्जा दिलाने की राज सरकार त्यारी कर रही है वहीं 7000 स्कूलों को 4 स्टार का दर्जा दिलाया जाएगा इसके लिए स्कूली सिक्षा और सक्षर्था विभाग इसकूलों को संसाधन उपलब्द कराएगी जिससे वे इस लक्ष को प्राप्त कर सके बतादे इस साल 5 इस्टार इसकूलों के लिए 918 और 4 इस्टार के लिए 563 इसकूलों ने आवेदन किया था जार्खन में 92 नए संक्रमितों को पुष्टी हुई है जो राची से 37 बोकारों से 6 देवघर 7 धनबाद 5 दूमका 1 पूर्वी सिम्भूम 10 गडवा 2 गुमला 2 हजारी बाक 3 खुटी 3 लातेहार 1 पलामू 1 सराय केला 8 पच्मी सिम्भूम 6 मिले है जारखन में कुल संख्रमितों को संख्याعة 1 लाग 10 278 है जबकि 77 496 लोक्स्वहर्ष्टी हुए मिले है भारत में कुल संख्रमितों को संख्या 96 edit are 6800 है जबकि 91 383 1 7700 लोक्स्वहर्ष्टी हुए और 1 44590 की मिले翇 भारत में नएक केस 32,72 मिले हैं वही भारत में एक्टिव केस 3,95,869 है बतादे जारखन में एक्टिव केस 1796 है जारखन में एक्टिव केस इस प्रकार हैं जातियों के लिए अलग सरना अधिवासी धर्म कोड की मांग करने वाले संगठनों समर्थ को से 6 सवाल पुछे गए हैं यह सवाल जारखन अधिवासी सरना विकास समीती धुर्वा के अध्यक्ष मेधा उरावने पुछा है उन्होंने पहला सवाल पुछा की समीधान के अधिवासी धर्म कोड मिल जाता है तो आधिवासी बहुत संख्यक कालाएंगे या फिर अलप संख्यक दूसरा सवाल पुछा की सरना अधिवासी धर्म कोड आधिवासी जन जातियों की मांगा या फिर मिस्नरियों की वही तीसरे सवाल पुछा कि यदि मिशनरी इतने सुभ चिंतक है तो क्यों नहीं धर्म परिवर्तन लोगों के आरक्षन और सुविधा बंद कराने की बात कहते हैं वही चोथे सवाल की चर्चा मिशनरी सरना अदिवासियों को धर्म कोड दिलाने के लिए क्यों परसान है और चाठा सवाल पुछा है कि सरना धर्म ही तैसी है तो मन्निय उच्टम ने आलाए केरल बनाम चंद्रमोहन 24 में दिये गए फैसले को लागू करवाया जाए एसी एस का भारत बंद को समर्थन आदिवासि चात्र संग की बैठा क्रविवार को केंद्रिये करया ले डिप टीप पाड़ा में हुई इसकी अध्यक्षा केंद्रिये अध्यक्स सुसील उराव ने की इसमें किसान अंधुलन को लेकर चाचा की गई निरना लिया गया कि आ बाबाबार गाओ के पास बरवाब थान करमाडी जंगर में पुलिस और भागपा मवादियों के भी जमकर मुटभेर हुई घाटना रभिवार दोफर की है बतादे दोनों तरप से एक घंटे तक जमकर गोली बारी हुई मुटभेर में पुलिस को भाड़ी परता देख नक के उलंगन के आरोप में पाकुड जीले के रहाई सो पत्थर उद्योग पतियों के खिलाप चौशोपचास कोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है एंजी टी के इस करवाई से पत्थर उद्योगों में हरकम मच गया है बतादे जुर्माना रासी की वसुली को लेकर खन पत्र को जारी करेगी इसमें राज सरकार और कॉंग्रेस संगठन के उपलगदियों का जिक्र किया जाएगा बतादे कुरोणा मामारी के दोर में जब पुरभी स्वत त्राहिमाम कर रहा है तब केंद्र सरकार जार्खन के हिसे की रासी देनने में आनाकारी कर रही है उक्त में महिलाएं एवं बेटिया सुरक्षित नहीं है प्रतिदीन राजे के विभीन छेत्रों में आदिवासी दलित महिलाओ और बच्यों के साथ बलतकार अमानुए और बरबारता पुर्वक अत्याचार की खबरे आ रही है चार बरस की बच्यों से लेकर आश्रम में साधवी तक सुरचित नहीं है मुख्यमंत्री का नेतरहाट दवरास थगित मुख्यमंत्री हमन सुरेन का रभीवार को नेतरहाट दवरास थगित हो गया बता दे मुख्यमंत्री हेलिकोप्टर से लाते हार जाने वाले थे लेकिन इस बीच समय पर उनका हेलिकोप्टर यार पोट प साइबर थाना पूलिस को रभीवार को बई सफलता हाथ लगी है गुप्त सुचना क्याधार पर पूलिस ने गिरीडी के बेगाबाद थाना और गांडे थाना छेत्र से 179 साइबर अफरादियों को दबोचा है इन अफरादियों के पास पूलिस ने काफी मोबाइल सेट भी पर रामत किया है जार्खन में भाजबा विधायक दल के नेताई वंपूर मुख मंत्री बाबुलन मरांडी ने कहा कि सांसर निशिकान दूबे की पतनी और फैसन इंडस्टी की संचाली का अना मीका गोतम को जार्खन पूलिद्वारा भेजा गया नोटिस न केवल अपमान जनक है बली किया भी परमानित करता है कि जार्खन के हमन सरकार रायनीतिक विध्येश से ऐसी करवाई कर रही है मरांडी न रभीवार को कहा कि कि किसी प्रतिश्टित महिला के साथ ऐसे अपमान जनक पत्राचार की हिमत देवगर पूलिस प्रसासन ने कैसे की तीन ट्रोक सहित 90 गाय बश्रे जब्त जार्खन में गववद निश्यत अजनियम लागू होने के बावजूद मवसी की तसकरी जारी है इसे रोकने के लिए पूलिश लगतार प्रयास कर रही है इसी करम में स्स्पी सुरेंद्र जहा के निर्देश पर राची जीले में प्त सुचना के अधार पर बुड्डू स्टीपियो अजय कुमार ने करवाई करते वे सनिवार देर रात टोल पलाजा के पास 90 मवसी को ले जा रहे तीन ट्रकों को पकड़ा है मचली पकड़ने गया मचवार मसांजोर डेम में डूब गया unterstützen के देर साम मचली मारने के लिए घल गय डामरी गाओ के 16 वर्षी मचवार चांदव बासकी की मसांजोर डेम में डूब गया ख़बर मिलने पर पूलिश ने रात में ही उसे तलास ने का परयास किया लेकिन सफलता नहीं मिल सकी बता देर अभिवार की सुबह से गोताकोर की टीम ने उसकी तलास में लगी है अवस्यक सुचना है जैसे कि आपको बताया गया है ठंड को देखते हुए कमबल वितरन किया जाएगा जिसमें आपका सवयोग रासी सामील होगा आप लोगों में से कल मातर 20-25 लोगों ने सवयोग रासी भेजा है जिसमें अधिकतम 100 रुपए की रासी बैदनात कुमार जी ने भेजे है तो आपसे अनुरोध होगा आप इस सवयोग में बढ़ चरकर हिसा ले तभी गरीबों के बीच कमबल वितरन हो सकेगा धन्यवाद आप सवयोग रासी के लिए गूगल पे या फोन पे नंबर जो आपको इसकी पर दिख रहा है उस पर सेयर कर सकते हैं थैंक यू